वो कितनी सुन्दर है, दिल की कितनी साफ है, खल राट डिनर के वक्त ना हम… ए, चुब बैट, अपना काम कर यार ए, तू असमिता का नाम सुनते इतना उखड क्यों जाता है, तेरी प्रॉब्लम क्या है? अभी-अभी, वो तेरे लाइफ में आई है, और तुने उसे अपना ब्रैंड मॉडल बना दिया, उसकी शकल देखते हैं लोग, राशन लेने तेरी दुकान पर आएंगे, एई, इतने सालों से तेरे साथ हूँ, बेर अफेस अपनी पोस्टर पर क्यों नहीं लगा था? गलती हो गई भाई, माफ कर दे, ठीक है, माफ कर दिया तुझे, लेकिन सुन ले, एक बार सोच ले, कोई फादा नहीं होने वाला फाइदा क्यों नहीं होगा? अबे, असमीता एक डॉक्टर है, तुमने जो पापा के लिए सेक्रिफाइस किया, वो नहीं समझेगी, और नहीं तुम्हारे इस दुकान में साथ देगी तुने कोर्रस्पॉंडेंस से PG और PhD किया है, तु स्मार्ट है, कॉलिफाइड है, तुझे दुकान नहीं चलाने देगी यार, उपर से तुम्हारे पापा के तेवर देखकर डर जाएगी पापा हमेशा से ऐसे नहीं थे, एक आंदोलन के वक्त नाइंसाफी के खिलाफ आवाज उठाते हुए माँ की मौत हो गए, पापा के मन में डर बैट गया, डॉक्टर कहते हैं कि ये एक तरह का कॉम्पलेक्स फोबिया है, उन्होंने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, इसलि और कि में इसलिए टॉुक्र के विल्स का का के ला ओक्त! आपको शिवा, शिवा, शिवा वियो देखो जगन को, क्या होगे, शिवा, शिवा, उसे किस मूर से बताओ कि यहां मेरी क्या हालत हो गई दादा, क्या बोलो उसे, खुदकुशी ही रास्ता बचा है, इसकी पीबी अस्पताल में है, वो पेट से है, यह अगली अपका अपने तो को हीर पिकर रे, कम से कम हमारे पास्कूड तो वापस करें, हम बस एक बार गाहँ वापस जाना चाहते हैं, यह को क्या होुगा, अब मैं इसके पिता को क्या जवा सोगा, वो इसे कभी सिंकपूर नी बेजना चाहते थे, इसे मेरे सिमया भेया था, अब जम्हा च़्ो सिंगापूर में इंडियन कम्यूनिटी के नस्दीक गैस की लीकेज की वज़े से गैस एजनसी में एक बड़ा धमाका हुआ जिसमें 11 लोगों की मारे जाने की खबर है पांच लोग कंभी रूप से खायल है जिने अस्पताल में भर्ती कर दिया गया है लिकेज की वज़े का अभी तक कोई पता नहीं चल सका पुलिस इस गैस एजनसी से पूछ दाज कर रही है किसी की जान की कीमत सिर्फ 10,000 डॉलर इतने पैसों में उनकी बाड़ी उनके गाओं भी नहीं बेज सकते मैंने उन्हें वहाँ नोकरी दिलवाई थी शिवा तुने नेक इरादे से उन्हें नोकरी दिल है किसे पता था ऐसा हो जाएगा 11 लोग बार कैं जवान लड़के घर पैसे भेजने के लिए दिन रात महनत करते थे यहार एक्सेडेंट कभी भी हो सकता है हम भी बाल बाल बचे हैं सब लोग या तो हास्पिटल गए हैं फिर मुर्दाग है सब के सब भूखे होंगे चल चलते हैं बेटा मैंने घर पर खाना बना कर रखा है सभी लोगों में बांट देना ओके अंकल चल शेवा एक मिनट गाड़ी रोक अब यहां क्यों रोक रहा है एक मिनट सुद कहां जाय रहा यह क्या है सारी डेट बॉड़ीज मौर्चोरी लेकर गए ना तो फिर इससे क्यों पीछे चोड़ दिये यह भगवान यह डॉगी तो उपर वाले घर का है एक घंटा पहले बिलकुल ठी मतलब यह गास एक्स्प्लोजन से नहीं मारा बिलकुल नहीं भाई मैं थोड़ा कामें बिजी था और अभी देखता हूं तो यह मर चुका है शिवा हम लेट हो रहे हैं चलना चलते हैं रुप शुन उस ट्रांस्पॉर्मर का फ्यूज निकाल दें वो किस लिए जो बोल रह यह पेंट देख रहा है गास लीके जैक्सिरिंड नहीं था किसी ने जानबूच कर गास लीक करवाया है पेंट का गास लीके से क्या कनेक्शन है उन्होंने पेंट के साथ स्ट्रॉंग आसिड मिक्स कर दिया है अपने अरिया में तो सारा पेंटिंग जोसेफ के लोग करते हैं ना उनकी पर्मीशन के बगार कोई हाथ नहीं लगा सकता है यहां जोसेफ कहां मिलेगा येस आइवाण टो क्लूरियो जोसेफ एफ एक लिए क्यों वट कि अ कि अ अ ही, दождता शपा वड़या प्या अ来了 को या महिरे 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 बल ए लगको नbn ऑए ए झाल भöllग वोग्यो पस्फ ए छोसेफ वै कोई का कोई प्रिवे राट अन्रह जो जो ऑ् गCs प्लीज, प्लीज, मारो मत मुझे ड्रक्स की आदत है तुम मुझे माँ डालोगे तुम तो मुझे जानते हो अगर कोई पैसे देता है तो मैं उससे कोई सवाल नहीं करता एक बंदे ने मुझे वाट्साप पर कॉन्टैक किया था मुझे उसका नाम भी नहीं पता है उसने 10,000 सिंगापॉर डॉलर्स देने का वाटा किया उसने जो कहा मैंने वैसा किया उसने दुछे पैसे कैसे दिये उसने एक लिस्त दी थी और यही अससे कुछ चीज़ें खरीदने को गा था मैंने उसे चीज़ें खरीद कर दे दी तब उसने कहा पैसे कच्रे के डिबबे में हैं मैंने पैसे लिया और मैं भाग गया मुझे वो लिस्ट चाहिए मुझे वो लिस्ट दे शीवा सर बैठो बैठो मुझे लगता है उसे कुछ मालूम नहीं है पर हमेशा की तरह तुमने अच्छी तरह से तहकीकात किया सर उसे बिल्डिंग की एक्जाक लोकेशन गास लाइन के डाइमेंशन सब पता थे जो ब्लूप्रेंट के बिना मुम्किन नहीं है ये सोची समझी साज़श है सर बस इसके पीछे का मकसद समझ में नहीं आ रहा कहीं है टेररिस्ट अटाक तो नहीं है कुछ समझ में नहीं आ रहा है उसने बहुत ही होश्यारी से विस्फोट के सोर्स को चुपाया है देखने से यही लगता है कि यह एक्सिडेंट होगा अक्सर ऐसे हमले भीड़ वाली जगे पर होते हैं और वो जिम्मेदारी भी लेते हैं सर उसके पास यह लिस्ट थी यह देखिया आपने यह सब वायरलेस हैकिंग टूल्स है दमाका कंट्रोल करने के लिए यह उसने हमारी कम्यूनिटी के एरिया के पास ड्रॉप किया था जरूर कोई खास बचा है कि उसने हमारे इलाके को टागेट किया सर येस अच्छा शिवा कोई सुराग मिलते ही तुम्हें इंफार्म करूँगा ठीके सर शिवा एक मिनट रुको यू केन गो वैसे तो ये रूल्स के खिलाफ है कि मैं ये सब किसी बाहरी बेक्ती से डिसकस करूँ लेकिन मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूँ इंडिया की फॉरेन मिनिस्टर अरुन धती मोहन सिंगापुर आ रही हैं तुम्हें पता है हमें उनका ट्रेवल रूट एक मेना पहले बताया गया था लेकिन हमारे एरिया में काफी इंडियन्स मर गए इसलिए उनको शर्धांजली अर्पित करने के लिए उन्होंने अपना रूट चेंज कर दिया है यहां की सरकार ने इसके अनुमती दे दी है तो सिंगापुर मिनिस्ट्री जाने से पहले वो अपने एरिया में रुकेंगी मुझे ऐसा लगता है कि इस धमाके का उनके दोरे से कुछ नकुछ कनेक्शन जरूर है आपको उन्हें रुकना चाहिए उनकी जान को खतरा हो सकता है सर मेरे पास पुखता सबूत नहीं है मैं इस केस से सम्मधित पूरी डिटेल्स अपने सीनियर्स को और इंडियन सेकुरिटी एजन्स्टी को भेजने वाला हूँ अब वो ही इसका फैसला करेंगे वो कब आने वाली है कल सुभे नौ बजे